नमस्कार दोस्तों, मार्केट एनालिसिस के वीडियो में आपका स्वागत है। इसमें हम समझेंगे कल जो फिन nifty का एक्सपायरी है वहाँ पे हमें कैसे ट्रेड करना है। nifty जो ऑल टाइम हाई है एंड banknifty breakout के बाद अभी रिटेस्ट करके एक क्लोजिंग अच्छा दिया है, आगे हमें यहाँ पे कैसे ट्रेड करना है वो समझना है। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। आज मार्केट में हमने गैप अप ओपन के बाद में एक डीप लगाया था, उसके बाद में हमने यहाँ पे देखेंगे तो कंटिन्यूएशन हमने ओआई के साथ प्राइस भी इंक्रीज देखने को मिला, यानी कि यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप आज देखने को मिला है। जबकि यहाँ पे देखेंगे bank nifty में आपको दोनों साइड का देखने को मिला था मूव, यहाँ पे अनवाइंडिंग भी हुआ है, लॉन्ग भी बना हुआ है, तो यहाँ पे मिक्स व्यू कह सकते हैं क्योंकि ब्रेकआउट के हम पास में ही थे। आज हम स्टार्ट करेंगे हमारा जो स्टडी वो डेली टाइम फ्रेम से करेंगे। तो यहाँ पे आप जैसा ये पैटर्न देखते हो, यहाँ पे कुछ सिमिलरिटी आपको देखने को मिल रही होगी, जहाँ पे इस टाइम पे हुआ था कि इस लेवल पे क्या लग रहा था लोगों को कि ऑल टाइम हाई पे है, गैप अप ओपन होता था हायर एंड पे, हैंगिंग मैन कैंडल बना के वो नेक्स्ट दिन ओपन होता था, फिर कंसोलिडेशन हुआ है। तो अगर सिमिलर अगर आप पैटर्न देखो तो यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है हमें। तो हमारे लिए क्या है कि ये जो ओपनिंग होगा वो डिसाइड करेगा, क्योंकि ये हमारा फर्स्ट जो आ रहा है 22,212, वो हमारा एक अभी आगे एक रेजिस्टेंस जो बैठ रहा है वो है फिबोनाची के हिसाब से। अगर आइडियल देखें तो अगर आप यहाँ पे ये जो पोजी यहाँ से प्राइस जो स्टार्ट हुआ था यहाँ तक का, अगर वही काउंट करते हो तो आपका 20,420 के आसपास हम यहाँ पे अभी एक्सपेक्ट करके जा सकते हैं। बेस्ट क्या होगा, अगर हम एक रिट्रेसमेंट आते हैं 800 के आसपास सपोर्ट लेते हैं, फिर जो ब्रेकआउट आएगा वो एक अच्छा सा आएगा और वो फिर 22,500 के ऊपर भी जा सकता है। तो कल अगर मान market open gap up open होता है तो हमें तुरंत वहाँ पे ना तो बाय करना है ना शॉर्ट। एक कैंडल अगर रेड बनता है पाँच मिनट का तो फिर आप वहाँ पे एक शॉर्ट कर सकते हो। bank nifty यहाँ पे ब्रेकआउट और उसके बाद में अगर छोटे टाइम फ्रेम में जब हम आगे देखेंगे आपको पता चलेगा ये वापस रिटेस्ट किया है और उसने फिर से यहाँ पे हायर एंड पे क्लोज किया है। डेली टाइम फ्रेम पे रेजिस्टेंस के आसपास ही क्लोज हुआ है। हमारे लिए जो ऊपर में इम्पोर्टेंट लेवल है अभी यहाँ पे आज का जो हाई है 248 है, यहाँ पे इसका जो हाई था वो 281 था, ये कैंडल का यहाँ पे जो ओपनिंग था 245 था। तो ये जो आएगा 260 से लेके 280 के बीच में ये आपका एक यहाँ पे नो ट्रेड जोन होगा। अगर आप उसके ऊपर ओपन होते हो, पहले ही ग्रीन कैंडल बनाता है तो उसके हाई के ऊपर निकलता है तो हम एक यहाँ पे चांस ले सकते हैं बाय का। हमारा स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस होना चाहिए 228 का। ऊपर में आपका टारगेट यहाँ पे होना चाहिए 480 से लेके 560 तक का ऊपर में टारगेट बनता है।
फिन nifty का कल एक्सपायरी है तो यहाँ पे देखेंगे आपको एक ट्रायंगल बनता हुआ देखने को मिल रहा है। हम अभी जो क्लोज हुआ है एट द सेंटर क्लोज हुआ है। ऊपर में आपको पता है 560 जो हम हर बार डिस्कस करते हैं और नीचे में 360 360 के ऊपर है तब तक हमें शॉर्ट नहीं करना है। 360 के नीचे जाता है तो एक आपको यहाँ पे डिप मिल सकता है 160 तक, यानी 200 पॉइंट नीचे। ऊपर की साइड अगर हम वापस 560 को ब्रेक करते हैं तो ब्रेकआउट एक आएगा, वो एक अच्छा सा आपको ऊपर यानी कि 800 और 22,000 तक भी ये लेके जा सकता है। option chain की बात करें तो option chain में nifty देखेंगे तो सपोर्ट है 22,000, आज हमने बाउंस भी वहाँ पे लिया। अब आपके लिए 22,028 इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ऊपर की साइड वापस जैसे ही 22,135, 140 के ऊपर सस्टेन करता है आपको और 50-60 पॉइंट ऊपर जाता हुआ दिखेगा और शॉर्ट कवरिंग अगर मिल गया तो 22,260 तक भी जा सकते हैं। तो हमारा एक शॉर्ट कवरिंग ऊपर की साइड अच्छा मिल सकता है। तो हमें यहाँ पे मॉनिटर क्या करना है, 22,300 का हमें पुट ध्यान में रखना है। ये जो प्राइस है अगर यहाँ पे इंक्रीज होता है तो हम यहाँ पे एक लॉन्ग करके जा सकते हैं। यहाँ पे जो भी शॉर्ट है अभी ट्रैप है, ये देखेंगे 21,900 वाला अभी भी यहाँ पे 22 लाख ओपन है, यहाँ पे 35 लाख, ये 38 लाख, ये ट्रैप यहाँ पे होता है तो आपको और शॉर्ट कवरिंग ऊपर की साइड मिलेगी। तो ऐसा नहीं है कि मार्केट ऊपर अभी इतना पहुँच गया तो शॉर्ट करे, नहीं। शॉर्ट के लिए हमें एम पैटर्न देखना होगा। अभी क्या है कि बाय ऑन डिप मिलता है तो नीचे सपोर्ट आता है तो ऊपर मार्केट जाता है। फिर nifty देख लेते हैं यहाँ पे, तो फिर nifty का डेटा के हिसाब से 21,400 एक सपोर्ट का काम कर रहा है। ऑन द अदर साइड 21,700 एक रेजिस्टेंस है। हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाएगा 21,550 का पुट, जो अभी एक लाख नब वन लाख नाइन्टी नाइन थाउजेंड है, दो लाख के आसपास है। तो कल अगर मार्केट ओपन होने के बाद में ये टू से लेके यहाँ पे सिक्स सेवन या एट होने लगता है तो आपको एक ऊपर की साइड एक टिक में देखने को मिलेगा। 560 को मॉनिटर करना, 15-20 मिनट होल्ड कर जाता है तो फिर एक शॉर्ट कवरिंग आपको ऊपर लेके जाएगा, 700 भी जा सकता है। नीचे की साइड आपको यहाँ पे 21,450 का ध्यान में रखना है। अगर कंटिन्यू यहाँ पे बिल्डअप होता है तो आप एट द एंड यहाँ पे या साइडवेज होके इसी लेवल के आसपास क्लोज हो सकते हो। अब यहाँ पे बात करते हैं इंट्राडे चार्ट की। तो इंट्राडे में आप देखेंगे तो दोनों दिन आपको सिमिलरिटी देखने को मिल रही है। गैप अप फिर से एकदम से नीचे आया मार्केट, धीरे धीरे करके ऊपर, सिमिलर यहाँ पे। ऐसे मार्केट में एक प्रॉब्लम क्या होता है कि अगर कभी भी यहाँ पे एक गिरावट चालू हुई तो फिर वो यहाँ पे नहीं रुकेगी।
क्योंकि जो फिर डीप आएगा वो क्विक एंड शार्प आएगा। यहाँ पे जो छोटी छोटी कैंडल बन के जाती है वहाँ पे एक यहाँ पे क्विक रेड कैंडल बनता है, तो वो ध्यान में रखना। तो आपके लिए ये इम्पोर्टेंट है यहाँ पे, तो ये लेवल को मार्क करके रखो कल के लिए कि अगर मार्केट कोई भी रीज़न से कोई भी लेवल से इस लेवल के नीचे सस्टेन होता है तो यहाँ पे आपका पहला टारगेट 21,900 आएगा और वो बहुत ही क्विक आएगा, पॉसिबल है एक ही कैंडल में भी बन जाए यहाँ पे। तो उस हिसाब से ध्यान में रखना कि पुट में बैठना है तो हमारा लेवल से बैठना है। अगर गैप अप ओपन होता है इस लेवल के आसपास, पहला कैंडल रेड बनता है तो फिर हम शॉर्ट करेंगे। यहाँ पे ओपन इक्वल टू हाई मिलता है तो लो के नीचे जाता है तो शॉर्ट करेंगे, तब आपका टारगेट फिर होना चाहिए यहाँ पे 2280 होना चाहिए और उसके बाद में 2228। बड़ा टारगेट आपको इसके नीचे ही मिलेगा। और ऊपर की साइड के लिए हमें फ्लैट ओपनिंग होके 22,135 के ऊपर होल्ड करता है तो ये हमारा टारगेट ऊपर की साइड है। bank nifty जो अभी मैं बता रहा था कि ब्रेकआउट के बाद वापस रिट्रेसमेंट दिया, अब यहाँ पे जाके हायर एंड पे हुआ है, वॉल्यूम भी इंक्रीज हुआ है। तो जिस हिसाब से इंक्रीज हुआ है पॉसिबल है कि कल हम यहाँ पे गैप अप भी ओपन हो सकते हैं। तो गैप अप ओपन होता है 380 के आसपास तो यहाँ पे वेट करना। जो डीप अगर मिलता है 320 के आसपास, उसके बाद में वापस जब 380 ब्रेक करे बाय करना, आपका टारगेट होना चाहिए 48,560 एंड उसके भी ऊपर जाता है तो 48,800 आपका नेक्स्ट टारगेट बनेगा। नीचे की साइड आपको शॉर्ट अभी जब तक 48,000 के ऊपर है शॉर्ट मत करना, 48,30 के नीचे ही आपको एक शॉर्ट मिलेगा। फिर nifty में यहाँ पे काफ़ी इजी है, जो हमारा लेवल है 360 एंड ऊपर में 560। अगर गैप अप इस लेवल पे ओपन होते हो और ये लेवल के आसपास रेड कैंडल बनता है, सस्टेन नहीं करता है, तो आप 21,550 का कॉल शॉर्ट कर सकते हो, या फिर यहाँ पे जब नीचे आने के बाद बाउंस लेके फिर से ब्रेक करे तब कॉल में बैठना। और अगर फ्लैट ओपनिंग ही ओपन हो जाती आपकी तो जब तक 360 ब्रेक ना करे शॉर्ट मत करना, पॉसिबल होगा यहाँ पे नीचे आएगा, ये लेवल से बाउंस करके वापस 450 के आसपास आपका मार्केट क्लोज हो सकता है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का ये वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा तो दोस्तों लाइक एंड शेयर जरूर करना। मिलता है नए वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय।